अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद कहती हूँ मैं आपको अपने चैनल में। आज की ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि किस तरीके से आप बहुत ही कम टाइम में बहुत ही stylish baby jhabla frock कैसे क्रिएट कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं जिस मेथड से आपको ये जबला frock सिखाने वाली हूँ, इस मेथड को यूज़ करते हुए ना सिर्फ आप baby के लिए बल्कि किसी भी साइज़ की गर्ल के लिए ये जबला frock क्रिएट कर पाएंगी। मैं अल्फाज में नहीं बता सकती आपको कि इसको पहनने पहनने के बाद आपका baby या जो भी गर्ल है वो कितना कंफर्टेबल फील करेगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो करते हैं स्टार्ट। मेरा चैनल अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो बटन पे क्लिक करके कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको मेजर करना सिखाऊंगी, किसी भी नाप से किस तरीके से मेजर करना है इस जबला frock को। जो भी आपके पास frock या कोई भी शर्ट अवेलेबल है, जिस भी लेंथ का आपको बनाना है उस लेंथ की मेजरमेंट ले लेनी है और उस लेंथ से आपने तकरीबन ढाई इंच लंबा रखना है। डेढ़ इंच ऊपर नेक की फोल्डिंग के लिए और एक इंच नीचे से दामन की फोल्डिंग के लिए। तो आपने ये ख्याल रखना है कि ढाई इंच आपने लेंथ लंबी रखनी है जिस भी साइज़ का आप बना रहे होंगे। इस वीडियो में मैं जिस नाइन मंथ की baby गर्ल के लिए बना रही हूँ तो उसका साइज़ मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ, अदरवाइज़ आप अपनी नाप के अकॉर्डिंग रखिएगा। मैंने 18 इंच लंबाई ली है। ये कपड़े का जो पीस है वो एक गज़ के करीब मैंने ले लिया था और 18 इंच इसकी लंबाई लेने के बाद उसको इस तरीके से लंबाई वाली साइड से डबल कर लिया है। चौड़ाई मैंने उतनी ही ले ली है जितना अर्ज़ मेरे कपड़े का था, तो आप अपने कपड़े के अकॉर्डिंग ले सकते हैं जितना भी आपको लूज़ रखना है। जितना भी लूज़ होगा उतना ही आपके लिए कंफर्टेबल होगा। जितनी इसकी चौड़ाई थी उतना मैंने इसको ले लिया और इसका जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसको कट करके साइड पे कर दिया। अब इसी चौड़ाई के साइड से मैं स्लीव्स निकालूंगी और इस तरीके से आर्म होल की मेजरमेंट लेनी है। मेरे चार इंच हैं तो हाफ इंच ज़्यादा रखना है आपने फोल्डिंग के लिए और डेढ़ इंच ऊपर से जो ऊपर की जो फोल्डिंग है उसके लिए रखना है। तो मेरे तकरीबन चार इंच पे मुझे तैयार चाहिए तो मैं छः इंच ले लूँगी हाफ इंच सिलाई के लिए और डेढ़ इंच ऊपर से जो हमने गल नेक की फोल्डिंग करनी है उसके लिए। और ये लंबा जो चौड़ाई वाली साइड से है उससे मेजर करके छः इंच का ये चौड़ाई वाली साइड से ये कपड़ा उतार देंगे। ये देखें बाकी जितनी भी चौड़ाई बच गई है उसको ले लेंगे हम लोग अपनी frock के लिए और ऊपर से ये डेढ़ इंच जितना कपड़ा फोल्ड कर देंगे। ये देखिए मैंने क्रीज लगा ली है। मज़ीद इस तरीके से डबल करके सेट कर लेंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कपड़ा साइड से मैंने उतारा था उसकी आर्म होल की चार इंच मुझे तैयार चाहिए था तो दो इंच मैंने ज़्यादा ले लिया था, छः इंच। अब लंबाई जो मैंने मैं यहाँ पे ले रही हूँ स्लीव्स की वो तकरीबन साढ़े छः इंच ली है यहाँ पे लंबाई, देख सकते हैं इस तरीके से।
मुझे साढ़े चार इंच पे अपनी जो लंबाई है वो तैयार चाहिए। जितनी भी आपको स्लीव्स की लंबाई तैयार चाहिए उससे आपने दो इंच ज़्यादा लेना है। तो मुझे साढ़े चार इंच पे तैयार चाहिए थी स्लीव्स की लंबाई, तो मैंने दो इंच ज़्यादा लेके साढ़े छः इंच ले ली है। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जो लंबाई वाली साइड थी उसको इस तरीके से इस तरफ रखा है और यहाँ से मैं डेढ़ इंच का जो एक्स्ट्रा रखा था आर्म होल के लिए उसको उतना फोल्ड कर दूंगी। ये देखिए मुझे जो आर्म होल है वो चार इंच पे तैयार चाहिए और मैंने छः इंच लिया है। मैं आपको फिर से बता दूं, हाफ इंच मैंने सिलाई के लिए लिया है और डेढ़ इंच इसलिए लिया था ये जो मैंने यहाँ पे फोल्डिंग की है। इस तरीके से फोल्डिंग करके उसको सेट करके रखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से साढ़े छः इंच आया है जो मैंने स्लीव्स की लंबाई ली है। लंबाई वाली साइड को इस तरफ करते हुए रखना है और यहाँ देख सकते हैं साढ़े चार इंच आया है आर्म होल जो मैंने यहाँ पे चार इंच तैयार चाहिए। स्लीव्स की लंबाई का यहाँ पे निशान लगा लेंगे जो मैं साढ़े चार इंच पे लगा रही हूँ। नौ माह की बच्ची के लिए चार साढ़े चार इंच इनफ है। और उसके बाद इसको इसकी कॉर्नर पे इस तरीके से अटैच कर देंगे। जस्ट वन कट है ये वाला इस frock की stitching के लिए, cutting के लिए। उसके बाद आपने कोई मज़ीद cutting नहीं करनी है। यहाँ पे देखें ये स्लीव्स की हमने cutting कर ली। अब हमने ये स्लीव्स को इसके साथ इस तरीके से अटैच करना है जिस तरीके से हमने इसको कट किया था। उसकी एक साइड फ्रंट पैनल के साथ और उसकी दूसरी साइड को बैक पैनल के साथ इस तरीके से अटैच करना है। दोनों स्लीव्स को हमने सेम इसी मेथड को फॉलो करते हुए अटैच कर लेना है। तो चलिए stitch कर लेते हैं इसको। ये जो डेढ़ डेढ़ इंच का जो हमने गला भी फोल्ड किया था उसके बाद हमने आर्म होल में भी इसका मेजरमेंट रख ली थी ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना हो, ताकि कट ही सेम उस मेथड से हो ऊपर से फोल्डिंग करने के बाद, ताकि हम जब फोल्ड करें तो हमारी शेप जो है बिल्कुल परफेक्ट आए। देख सकते हैं एक साइड का मैंने यहाँ पे जोड़ लिया था और अब दूसरी साइड पे भी यही स्लीव्स एक साइड उसकी फ्रंट पैनल के साथ और दूसरी साइड उसकी बैक पैनल के साथ ज्वाइंट कर लेंगे। कपड़े की दोनों सीधी साइड्स को आपस में जोड़ के stitch किया करें ताकि जो उल्टी साइड पे है वो stitching हो और सीधी साइड पे हमारी परफेक्ट फिनिशिंग आ जाए। यहाँ पे देखें दोनों स्लीव्स हो चुके हैं हमारे अटैच, कुछ इस तरीके से आए हैं, देख सकते हैं। ये देखें अब ये जो हमने डेढ़ इंच का ऊपर से फोल्डिंग रखा था उसको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे और बिल्कुल राउंड में इसकी सिलाई लगा लेंगे।
लास्ट में थोड़ी सी सिलाई मैं छोड़ दूँगी ताकि मुझे इसमें से इलास्टिक गुजारनी है। तो बाद में इलास्टिक जब मैं इसमें डाल लूँगी उसके बाद मैं इसको बाकी को वो वाली सिलाई को कंप्लीट कर लूँगी। यहाँ पे ऊपर भी एक पैर की सिलाई लगा ली है मैंने, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, अगर आप नहीं लगाना चाहते बेशक ना लगाएं, लेकिन मुझे इससे चुन्नटों की जो शेप है बड़ी परफेक्ट और ख़ूबसूरत आती है, इसलिए मैं ये लगाती हूँ। अब ये जो साइड की जो शेप की सिलाई है वो भी लगा लेंगे यहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हैं स्लीव्स के आगे से डबल फोल्डिंग भी मैंने कर ली है और शेप की सिलाई भी लगा ली है सिंपली, और ऊपर से ये नेफे की भी। अब इसमें सिंपल हम लोगों ने इलास्टिक डालनी है और नीचे जो बॉटम का था वो भी डबल फोल्ड करके सिलाई लगा ली। जो सिंपल सिलाइयाँ हैं वो मैंने यहाँ पे नहीं दिखाई आपको। और सिंपल नीचे से भी डबल फोल्डिंग की है, स्लीव्स के आगे भी डबल फोल्डिंग की है और शेप की स्ट्रेट सिलाई लगा दी है। अभी जो हमने थोड़ा सा रास्ता रखा था उसके जाने के लिए, इलास्टिक डालने के लिए, वो इलास्टिक डाल के आ, मैं आपको फाइनल इसका लुक दिखा देती हूँ कि किस तरीके से आया है। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता इसको कट करने में, ना ही स्टिच करने में। बस आपको ये टेक्निक पता होनी चाहिए कि जो हमने जो वन कट करना है इसमें उसका फार्मूला क्या है। होपफुली कि मैंने इस वीडियो में आपको डिटेल में ही बताया है वो कि जितनी भी आपको स्लीव्स रखने हैं उससे आपने दो इंच ज़्यादा ले लेना है, जितना भी आर्म होल आपका होगा उससे भी दो इंच ज़्यादा ले लेना है। दैट्स इट, बस, और एक्स्ट्रा कोई cutting इसमें नहीं होगी। यहाँ पे इस तरीके से इसमें इलास्टिक डाल लेंगे और अपना जो आप इलास्टिक की जगह यहाँ पे कोई डोरी भी लगा, डाल सकते हैं, डोरी के आगे टसल भी लगा सकते हैं और उसको आगे से बांध सकते हैं। मैं baby के लिए बना रही हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहता है baby के लिए ये वाले जो इलास्टिक में डालना, अदरवाइज़ डोरी उसके लिए मुझे बहुत कंफर्टेबल नहीं रहती। यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से कुछ शेप आई है, बनने के बाद ये बहुत stylish लग रहा था और पहनने के बाद बहुत ही कंफर्टेबल लग रहा था। यहाँ तक वीडियो देख ली है, वीडियो पसंद आई है लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मेरे चैनल को अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो SUBSCRIBE किए बिना भी बिल्कुल मत जाइएगा। नेक्स्ट अगेन बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगी, तब तक के लिए मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।